Kanpur में एक हिस्ट्री शीटर को भगाए जाने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। आपको हम वीडियो दिखा रहे हैं उसी घटना का। कानपुर में दरअसल नौबस्ता थाना इलाके के एक निजी गेस्टहाउस में कानपुर दक्षिण जिला बीजेपी के मंत्री नारायण सिंह भदौरिया की बर्थडे पार्टी चल रही थी। इस मौके पर हिस्ट्रीशीटर मनोज सिंह भी पहुंचा था। खबर मिलते ही पुलिस पहुंची और उसने वांटेड अपराधी मनोज सिंह को अपनी हिरासत में ले लिया। सादी वर्दी में पहुंचे पुलिस वालों ने जैसे तैसे उसे जीप में बिठा दिया, मगर बीजेपी नेता नारायण सिंह भदौरिया अपने समर्थकों के साथ पहुंचे और पुलिस का घेराव कर दिया। पहले पुलिसकर्मियों से मनोज सिंह को छोड़ने के लिए कहा गया और जब पुलिस ने इनकार कर दिया तो उनके समर्थक झड़प पर उतर आए और इसी झड़प के दौरान बीजेपी नेता नारायण सिंह के समर्थकों ने मनोज सिंह को जीप से उतारकर भगा दिया। इस फजीहत के बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए बीजेपी नेता समेत तीस लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया है। यही नहीं, उनके खिलाफ पोस्टर भी जारी कर दिया गया है। हिस्ट्रीशीटर मनोज सिंह के साथ ही बीजेपी नेता नारायण सिंह भदौरिया का आपराधिक इतिहास भी सामने आया है। मनोज सिंह पर हत्या, हत्या के प्रयास, लूट और बलात्कार जैसे चौंतीस संगीन मामले दर्ज हैं। वहीं बीजेपी नेता के खिलाफ भी हत्या और हत्या के प्रयास के मामले हैं। ये तस्वीर भी आपको उसी घटना की हम दिखा रहे हैं कि पुलिस ने जब इस हिस्ट्रीशीटर को अपनी जीप में बिठाया, उसे गिरफ्तार करने पुलिस पहुंची तो बीजेपी नेता के समर्थक वहां धमके और जीप से उतारकर हिस्ट्रीशीटर को, अपराधी को वहां से भगा दिया। उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार, पुलिस वहां पर पहुंची और बीजेपी के ही नेता जो खुद रूलिंग पार्टी से हैं, आप देखिए कि किस तरह की घटना यहां पर सामने आई है, किस तरह से कानून व्यवस्था का मजाक उड़ाया गया है। यह घटना अपने आप में उसका एक उदाहरण है। और जिस व्यक्ति को हम लगातार आपको इन तस्वीरों में दिखा रहे हैं, इसके ऊपर कई गंभीर मामले हैं। मनोज सिंह पर हत्या के मामले हैं, हत्या के प्रयास, लूट और बलात्कार जैसे एक दो नहीं चौंतीस संगीन मामले हैं। और ऐसे मामलों मामले जिस व्यक्ति पर दर्ज हैं, जिस आरोपी पर दर्ज हैं, पुलिस उसे अरेस्ट करने पहुंचती है सूचना के आधार पर, तो खुद बीजेपी नेता और उनके समर्थक अपराधी को वहां से भगा देते हैं। और ऐसा नहीं कि ये जो मामले हैं सिर्फ मनोज सिंह के ऊपर ही हैं, बल्कि बीजेपी के नेता नारायण सिंह भदौरिया का भी आपराधिक इतिहास सामने आया है, उनके ऊपर भी इस तरह के केसेस हैं। और इसीलिए अब लगातार ये सवाल उठ रहा है कि देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश में जो ये स्थिति दिखाई देती है, जहां पर अगर एक आरोपी को पकड़ने के लिए पुलिस जाती है जिसके ऊपर चौंतीस संगीन मामले हैं, हत्या, हत्या का प्रयास, लूट, बलात्कार, ऐसे मामलों में बचाने वाला कोई और नहीं होता।
खुद बीजेपी के नेता हैं और न सिर्फ उसे पुलिस की जीप से उतारते हैं बल्कि वहां से समर्थकों ने इस हिस्ट्री शीटर को भगा दिया। ऐसी दादागिरी, कानून व्यवस्था का ऐसा मजाक उड़ाने वाला व्यक्ति कोई और नहीं, खुद सत्ताधारी दल का सदस्य है।
हिस्ट्री शीटर अपराधी मनोज सिंह पुत्र मलिक सिंह निवासी थाना बर्रा को हिरासत में लिया गया। इस अभियुक्त के खिलाफ दो दर्जन से अधिक मुकदमे कानपुर के कई थाना क्षेत्रों से दर्ज हैं। यह अपराधी कई मुकदमों में वांछित है व इसके ऊपर पच्चीस हजार का इनाम भी घोषित किया गया था। हिरासत में लेने के बाद मौके से ही इसके साथियों द्वारा इसे छुड़ाकर भगाने का प्रयास किया, जिसमें वह सफल हुए। इस संबंध में थाना नौबस्ता पर ही चार सौ बीस बटा इक्कीस मुकदमा अपराध संख्या दर्ज कर लिया गया है सुसंगत धाराओं में।
तो पुलिस ऑफिशियल्स यहां पर पूरी जानकारी देते हुए कि ये व्यक्ति जिसके जिसको अरेस्ट करने पुलिस वहां पहुंची थी, कितने गंभीर, कितने संगीन मामले इसके ऊपर हैं, दो दर्जन से ज्यादा केसेस इस पर दर्ज हैं और ऐसे में इसकी गिरफ्तारी कितनी अहम थी, लेकिन उसे भगा दिया जाता है और भगाया किसी और के द्वारा नहीं जाता, खुद बीजेपी नेता के द्वारा, उनके समर्थकों के द्वारा भगाया जाता है। तो ये आपको हम पूरी सूची दिखा रहे हैं केसेस की, आप खुद देखिए कि कितने केसेस इस आरोपी पर दर्ज है, लेकिन उसके बावजूद जिस तरह से ये घटना सामने आती है कि पुलिस उसको पकड़ने जाती है लेकिन उसे वहां से भगा दिया जाता है। गंभीर सवाल अब इस मामले पर खड़े हो रहे हैं। सीधे सीधे सवाल इसलिए भी खड़े होते हैं कि अगर सत्ताधारी दल के सदस्य इस तरह की घटना में लिप्त पाए जाते हैं तो प्रदेश में कानून व्यवस्था और अपराधियों के हौसले बुलंद ना हो, ऐसी वजह कहां है? हमारे साथ और जानकारी के साथ इस वक्त हमारे संवाददाता संतोष जुड़ गए हैं। संतोष, अपने आप में कानून व्यवस्था, पुलिस के एक्शन का मजाक उड़ाया गया है और कोई और नहीं है, ये व्यक्ति बीजेपी का नेता है। यकीनन ये मामला हाई लेवल तक उठा होगा। क्या अभी आप तक खबरें पहुंच रही हैं, किस तरह से अब इस घटना को आगे जो है हाई आला कमान देख रहा है?
देखिए, इस पूरी घटना को लेकर अगर पुलिस की बात करें तो पुलिस ने जो बीजेपी नेता हैं और चाहे वो हिस्ट्री शीटर मनोज सिंह हो, नारायण सिंह भदौरिया हो, उन तमाम लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज कर ली है। साथ ही एक और एफ I R दर्ज हुई है उस निजी गेस्ट हाउस संचालक के खिलाफ जिसने इस जन्मदिन को मनाने की अनुमति दी थी, जिसने उस निजी गेस्ट हाउस में फंक्शन चल रहा था। रही बात कार्रवाई की, तो इस पूरे मामले में जो इन लोगों ने मनोज सिंह को छुड़वाया है, पुलिस की हिरासत से भगाया है, उन लोगों के पोस्टर जारी कर दिए गए हैं, उनकी धरपकड़ की जा रही है। ये तो कानूनी प्रक्रिया की बात कर, लेकिन इस पूरी घटना ने बीजेपी को बैकफुट पर ला दिया है।
क्योंकि अभी तक बीजेपी अगर देखा जाए तो वो समाजवादी पार्टी या तो दूसरे विपक्षी दलों के ऊपर आरोप लगाती थी कि ये अपराधियों के संरक्षण है, ये अपराधियों के बड़ी पार्टी है, अपराधियों की शरण स्थली बन गई है ये पार्टी। लेकिन ये जो घटना है ये बता रही है कि किस तरीके सत्ता के नशे में चूर होकर जिले के महामंत्री हैं नारायण सिंह भदौरिया, कोई मामूली कार्यकर्ता नहीं है। जिले के महामंत्री अगर अपने जिले अपने जन्मदिन पर, एक तो जब लॉकडाउन चल रहा है, आदमी को शादी हो, मातम पुरसी हो, किसी के घर में मौत हो जाती है तब भी उसको तेरहवीं के लिए बीस लोगों की परमिशन मिलती है, और उसके बाद नेताजी अपना जन्मदिन मना रहे हैं। दिन दहाड़े, दिन में दो बजे तीन बजे की घटना है, एक निजी गेस्ट हाउस को बुक किया जाता है, वहां पे उनके समर्थक आते हैं, उन समर्थकों में इनका एक हिस्ट्री शीटर भी आता है मनोज सिंह, जिसके ऊपर इनाम है, kanpur police के द्वारा इनाम घोषित किया गया, दो दर्जन से ज्यादा मुकदमे सिर्फ कानपुर में दर्ज हैं।
जी
वो व्यक्ति आता है तो आप अंदाजा लगाइए कि कानून व्यवस्था जो जिसकी दावा करती है उत्तर प्रदेश की सरकार, उसकी किस तरीके से धज्जियां उड़ाई गई। जो आरोप विपक्षी दलों के ऊपर लगाए जाते थे अब बीजेपी सरकार के ऊपर है। इसको लेकर कहीं ना कहीं बीजेपी बैकफुट पर है।
बिल्कुल, और देखिए आप राजनीतिक आरोपों का जिक्र यहां पर संतोष कर रहे हैं, तो वो आरोप अब समाजवादी पार्टी, कांग्रेस की तरफ से भी गंभीर सवालों के तौर पर पूछे जा रहे हैं बीजेपी से।
जो आला कमान।
उत्तर प्रदेश के अंदर में भू माफिया राज, शराब माफिया राज, कालाबाजारी राज और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का गुंडा राज चल रहा है, जंगल राज चल रहा है। कानपुर के अंदर में नारायण सिंह भारतीय जनता पार्टी के महामंत्री पार्टी देते हैं, उस पार्टी में मनोज सिंह का नाम का हिस्ट्री शीटर आता है, उस पर पुलिस पकड़ने आती है उसको, तो भारतीय जनता पार्टी के नेता के समर्थक मिलके सब उसको पुलिस की जीप से उतार के भगवा देते हैं हिस्ट्री शीटर को। इसके मतलब उत्तर प्रदेश के अंदर में कानून व्यवस्था नाम की कोई चीज है ही नहीं। सिर्फ और सिर्फ योगी सरकार में गुंडा राज चल रहा है, इसको गुंडा राज बोलते हैं योगी जी।
उत्तर प्रदेश में अगर अपराधी भारतीय जनता पार्टी से संबंध रखता है तो पुलिस उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। वो जीप से भी फरार हो सकता है और पुलिस कुछ नहीं कर सकती। क्या इस अपराधी का हाल जो भारतीय जनता पार्टी का नेता बताया जा रहा है, क्या विकास दुबे वाला होगा? उत्तर प्रदेश शासन का, प्रशासन का इकबाल खत्म हो चुका है।
अपराधी की पकड़ अब एक तरफ, लेकिन बीजेपी नेता पर जितने गंभीर आरोप हैं एक अपराधी को भगाने के मामले में, और वो भी जिले के जो महामंत्री हैं, यकीनन बड़े सवाल यहां पर खड़े होते हैं कि हिस्ट्री शीटर को भीड़ ने किसकी शह पर छुड़ाया। हिस्ट्री शीटर को छुड़ाने में बीजेपी नेता का हाथ सामने आ रहा है। घटना की तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। बीजेपी नेता को अब तक गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया, ये सबसे बड़ा सवाल, क्योंकि पुलिस की कार्रवाई में अगर विघ्न डाला जा रहा है और वो भी सत्ताधारी दल के जो जिले के महामंत्री हैं उनकी तरफ से, तो यकीनन ये अपने आप में बेहद गंभीर मामला। क्या नेताओं के प्रभाव में खामोश रही पुलिस?
बढ़ते आगे रुख करते हैं अगली खबर का। दक्षिण कश्मीर के त्राल में बीते चौबीस घंटे के दौरान दो आतंकी वारदातें हुई। बुधवार शाम को आतंकवादियों ने त्राल के काउंसलर राकेश पंडिता की गोली मारकर हत्या कर दी, जबकि त्राल के एस ओ जी कैंप में पुलिस से हथियार छीनकर पुलिस पर फायरिंग करने वाले ओ जी डब्ल्यू को भी पुलिस ने जवाबी कार्रवाई में मार गिराया। राकेश पंडिता का परिवार पार्थिव शव को लेकर जम्मू आ गया है और यहां विधि विधान से अंतिम संस्कार की प्रक्रिया शुरू हो गई है।
इस समय हम मौजूद हैं बीजेपी नेता राकेश पंडिता के जम्मू निवास स्थान पर और उनका पार्थिव शरीर जो है वो श्रीनगर से यहाँ लाया गया है। अब यहाँ पर जो है परिवार जो है अंतिम संस्कार की यहाँ पर तैयारी कर रहा है, जो भी यहाँ पर रिचुअल्स है उनको पूरा कर रहा है। हम यहाँ पर इनके जो कुछ शोकाकुल परिवार के जो सदस्य हैं इनसे बात करते हैं। हमारे साथ इस समय जो जुड़ चुके हैं यहाँ पर राकेश पंडिता जी के ब्रदर इन लॉ, उनके साले साहब, हम इनसे बात करते हैं। जी, आपका नाम?
संजय रैना।
संजय जी, हम समझ सकते हैं इस समय आप काफ़ी पीड़ा में हैं, दुख की घड़ी है आपके पूरे परिवार के लिए और हमारी सांत्वनाएं भी आपके साथ है, सहानुभूति भी आपके साथ है। लेकिन आपको क्या लगता है कि राकेश पंडिता ने इतनी दिलेरी दिखाई, वो कश्मीर घाटी गए, चुनाव लड़े, तो आतंकवादियों का मतलब क्या मकसद रहा होगा कि उनको टारगेट किया गया?
इस वक्त जो प्रिवेलिंग सिचुएशन है श्रीनगर की, चूँकि मैं खुद भी वहाँ रह रहा हूँ, ऐसी कोई बात नहीं, कुछ लोग अच्छे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो कि इस चीज़ में जो अगर वहाँ पर कोई भी कार्य जैसे चले, गवर्नमेंट का कोई भी काम चले, उसको वो चाहते हैं कि वो बर्बाद करना। बाकी कुछ सेंसिटिव लोग भी हैं जिनकी वजह से ये भी उस चीज़ में आ गए, वहाँ पर बहुत बड़े काम किए उन्होंने, और जिसके नज़रिए से उनको भी ये चलता था कि वहाँ पर सारे वो है।
इस वक्त और जानकारी के साथ हमारे साथ सुनील जी भट्ट मौजूद हैं। सुनील अभी वहीं पर मौजूद है जहां पर इस वक्त राकेश पंडिता जी का परिवार है, वहां पर अंतिम संस्कार की प्रक्रिया चल रही है। सुनील, अभी परिवार किस स्थिति में है? यकीनन दुखों का पहाड़ उन पर टूट पड़ा है। क्या परिवार इस वक्त कह रहा है, उनकी उनकी बात आप आज देश के सामने रखें।
बिल्कुल बिल्कुल मीनाक्षी, परिवार जो है इस समय गहरे शोक में है। हमने परिवार के कई सदस्यों से भी बात की और राकेश पंडिता के जो सुपुत्र हैं उनसे भी हमने बात की, पारस पंडिता से। परिवार के जितने सदस्यों से भी हमारी बातचीत हुई, उन्होंने एक ही चीज कही कि इस हत्या की जो है उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए, या तो एन आई ए के द्वारा या सी बी आई के द्वारा। और साथ ही में परिवार ने ये भी संदेह जताया है कि हो सकता है कि उस गांव में कोई अलगाववादी मानसिकता के कुछ लोग हों जिन्होंने आतंकवादियों को टिप ऑफ दिया हो उनकी उपस्थिति के बारे में, और जिसके कारण राकेश पंडिता की हत्या हुई। तो साफ तौर पर परिवार जो है वो उच्च स्तरीय जांच की जो मांग कर रहा है और साथ ही में ये भी कह रहा है कि राकेश पंडिता जो है एक विस्थापित कश्मीरी पंडित थे, जम्मू से वो कश्मीर गए, वहां पे चुनाव लड़ा, वो भी जो आतंकवादियों का गढ़ माना जाता है त्राल इलाका दक्षिण कश्मीर के पुलवामा जिले में, वहां पर उन्होंने चुनाव लड़ा, चुनाव जीते और वहां की जनता की सेवा भी की, और अब जो है वो शहीद हो गए हैं। तो देश को, देश की सरकार को इस चीज का संज्ञान लेना चाहिए। जो बड़े बड़े दावे हो रहे हैं कि कश्मीरी पंडित समुदाय को घाटी में ससम्मान जो है वापस ले जाया जाएगा, आखिर उन दावों का क्या है? अगर वहां पर चुने हुए राजनीतिक एक्टिविस्ट भी अगर सुरक्षित नहीं है तो आम लोग कैसे सुरक्षित होंगे, राष्ट्रवादी लोग कैसे सुरक्षित होंगे? परिवार ये सवाल उठा रहा है। तो साफ तौर पर परिवार जो है इस समय गहरे शोक में है। और मीनाक्षी, मैं यहाँ पर जो दक्षिण कश्मीर के ही एक सरपंच है हमारे साथ, हम उनसे भी बातचीत करते हैं। ये मटन इलाके के हैं, अनंतनाग जिले के, हम इनसे बात करते हैं। राकेश कौल, आ, आ, राकेश कौल जी, आप आ, कश्मीर घाटी में जो है चुने हुए प्रतिनिधि है, वहां पर क्या माहौल है इस समय? वहां पर जिस प्रकार से हत्याएं हो रही है वहां पर पंच सरपंचों की, माहौल के बारे में बताइए।
देखिए, एक्चुअली मैं काउंसलर हूँ एम सी मटन से। तो हमने पहल की माइनॉरिटी जो जिन्होंने इलेक्शन लड़ने के लिए वहाँ कश्मीर घाटी में जब इनको प्लान किया गया नाइन्टी में, तो आज हमने फिर सेक्रीफाइस दे दी कि हम वहाँ जाएंगे, वही माहौल बना के और ग्राउंड रियलिटी पर काम करेंगे वहाँ पर। अदरवाइज हम जम्मू में रहते, काम हम वहाँ करते। आप देख लीजिए राकेश जी का, राकेश जी का फादर सत्रह तारीख को गुजर गए, इसी शमशान घाट में उसको उसने यहाँ पर चिता दी।
आप उनके काफी घनिष्ठ मित्र हैं।
बिल्कुल थे।
इलेक्शन प्रोसेस में खड़ा करने वाला मैं ही था उसमें, क्योंकि मैं एक इस पार्टी का भाजपा का वाइस प्रेसिडेंट हूँ डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग से।
आप तो भारतीय जनता पार्टी के सदस्य भी हैं, मुझे बताइए कि क्या लगता है आपको सरकार की भी विफलता है कि जिस प्रकार से वहां पर राजनीतिक एक्टिविस्टों की हत्याएं हो रही हैं?
माइनॉरिटी को टारगेट बनाने को और बीजेपी को खासकर आप देख लीजिए।
आपको लगता है कि कश्मीरी पंडित समुदाय के लोग सुरक्षित नहीं है वहां पे?
कैसे अभी तो जिसको जो बात हम कर रहे थे रिटर्न की पॉलिसी क्या करेंगे, ये ये चिता देख लीजिए। इनके बेटे को, इसकी मैं अपनी भाभी को क्या जवाब देता हूँ। इसमें बिल्कुल इंक्वायरी होनी चाहिए कि राकेश जी का जो ट्रैक इन्होंने निकाला था ये क्यों हुआ था।
जी
परिवार के सदस्य कह रहे हैं कि हो सकता है कोई छल के जरिए उनको आतंकवादियों ने मरवाया और गांव के किसी अलगाववादी मानसिकता के व्यक्ति ने आतंकवादियों को टिप ऑफ दिया।
बिल्कुल बिल्कुल मैं मैं वही कहना चाहता हूं कि ये जब तक, क्योंकि वो हर वक्त वहां जाते थे, आज ही क्यों ऐसा हुआ कि ये छानबीन होनी चाहिए सी बी आई।
बिल्कुल सुनील, आप जिस तरह से कौल साहब से बात कर रहे हैं और जो सवाल वो खड़े कर रहे हैं, यकीनन ये सवाल भविष्य के लिए भी बहुत अहम है। और यही वजह है कि जब कश्मीरी पंडितों को कश्मीर बसाने की बात हो रही है, लेकिन अगर इस तरह की आतंकी घटनाओं में चुने हुए प्रतिनिधियों को अगर निशाना बनाया जा रहा है तो आतंकवादियों को नेस्त नाबूद करने के जो दावे हैं उन पर भी सवाल खड़े होते हैं कि आखिर जो कश्मीरी पंडित वहां हैं उन्हें आप सुरक्षा कैसे देंगे, कैसे उन पर भरोसा, उनके मन में भरोसा जगाएंगे। जम्मू में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र रैना ने क्या कहा इस पूरे घटना पर, सुनिए।
पाकिस्तानी आतंकवादियों ने एक बार फिर कश्मीर घाटी को लहूलुहान किया है। भारतीय जनता पार्टी के बहुत ही कर्मठ, जोशीले और जुझारू कार्यकर्ता श्रीमान राकेश पंडित जी पर कश्मीर घाटी के त्राल में रात के अंधेरे में छुपकर इन कायर पाकिस्तानियों ने वार किया, जिसमें उन्होंने अपना सर्वस्व बलिदान कर दिया। वो मातृभूमि पर बलिदान हो गए। श्री राकेश पंडित जी ने उन्नीस सौ नब्बे के दशक से लेकर अब तक लगातार पाकिस्तान हो, आतंकवादी, अलगाववादी, इनका डटकर मुकाबला किया और हमेशा कश्मीर घाटी में भारत माता के तिरंगे झंडे को बुलंद रखा।
उत्तर प्रदेश की सरकार और संगठन के लिए बीजेपी हाईकमान का संदेश है। बीजेपी के संगठन महामंत्री बी एल संतोष तीन दिन तक लखनऊ में डेरा डाले रहे, जनप्रतिनिधियों से मुलाकात की, मंत्रियों से सवाल जवाब किए। इस बीच सत्ता के गलियारों में तरह तरह की चर्चाओं का बाजार भी गर्म है।
लखनऊ के बीजेपी दफ्तर से जब स्वतंत्र देव सिंह के साथ पार्टी के संगठन महामंत्री बी एल संतोष बाहर निकले तो तमाम सवाल छोड़ गए। तीन दिन तक लखनऊ में बीजेपी नेताओं, सरकार के मंत्रियों, सांसदों और विधायकों से बैठक के बाद पूरा फीडबैक लेकर बी एल संतोष लखनऊ से दिल्ली के लिए कूच कर गए।
उत्तर प्रदेश में पिछले तीन दिनों से चल रही बीजेपी कार्यालय की सुगबुगाहट के बीच अब बी एल संतोष दिल्ली के लिए रवाना हो गए हैं। लगातार तीन दिनों तक बैठकों का दौर चला। सरकार और संगठन के बीच में समन्वय की बात की गई और साथ ही साथ तमाम मंत्रियों से उनके उनके विभाग के कामों का ब्यौरा भी लिया गया। खास तौर पर संगठन विस्तार को लेकर के जिस तरीके की अटकलें पिछले दिनों तेज थी, उस बीच इस तरीके की बैठक के जरिए न सिर्फ प्रदेश के संगठन का जुड़ना बल्कि राष्ट्रीय नेतृत्व का यहां आकर के मंत्रियों से फीडबैक लेना और कहीं ना कहीं आने वाले दो हज़ार बाईस के चुनाव के मद्देनजर संगठन के समन्वय को सरकार तक पहुंचाने के लिहाज से ये बैठकें बहुत ही महत्वपूर्ण बताई गई, जिसका नतीजा आने वाले दिनों में दिख सकता है, जहां बीजेपी संगठन के साथ सरकार में भी कुछ तब्दीलियां कर सकती है।
लखनऊ के बीजेपी दफ्तर में लगातार तीसरे दिन सरकार के मंत्रियों, विधायकों और सांसदों का रेला लगा। कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही पहुंचे, सिद्धार्थनाथ सिंह पहुंचे, स्वाति सिंह पहुंची, ब्रजेश पाठक पहुंचे, मोहसिन रजा पहुंचे, सांसद कौशल किशोर और विधायक पंकज सिंह भी पहुंचे।
सेवा ही संगठन, उसके तहत हमें क्या काम करना चाहिए और क्या अभी कोविड को लेकर जिस तरह की चीज़ें हुई हैं उसको लेकर और आगे कैसे उनको बढ़ना है और प्रदेश की जनता और संगठन और सरकार की चीज़ों को आगे लेकर बढ़ना है, प्रदेश की तेईस करोड़ जनता की कैसे और सेवा की जाए, तो सेवा ही संगठन के माध्यम से मार्गदर्शन मिला है और उसी पर हम सब काम करेंगे।
योगी सरकार के चार साल से ज्यादा हो गए और इस दौरान ये पहला मौका है जब बीजेपी संगठन के शीर्ष पदाधिकारी ने सरकार के मंत्रियों को बारी बारी से बुलाकर फीडबैक लिया। संगठन महामंत्री बी एल संतोष ने जिस तरह से मंत्रियों की क्लास ली, जिस तरह से सवाल पूछे, उससे कुछ बातें तो पानी की तरह साफ हो गई हैं। बीजेपी ने दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनावों की तैयारी अभी से ही शुरू कर दी है। चर्चा ये भी है कि बी एल संतोष ने आर एस एस के लोगों से भी मुलाकात करके उनसे सरकार का फीडबैक लिया है। चर्चा ये भी है कि यूपी में मंत्रिमंडल विस्तार होना है। कुछ नए चेहरे मंत्रिमंडल में आ सकते हैं तो कुछ मंत्रियों की विदाई भी हो सकती है। केंद्र में भी यूपी कोटे के मंत्रियों की तादाद बढ़ाने की भी चर्चा है। बी एल संतोष ने सभी नेताओं से अलग अलग बातचीत करके फीडबैक लिया है। ये फीडबैक सरकार और संगठन दोनों के बारे में है। हालांकि बीजेपी नेता इसे रूटीन बैठक बताने में जुटे रहे।
संगठनात्मक बैठक है। संगठनात्मक में जब हमारे केंद्र नेतृत्व आता है तो एक मीडिया और सोशल मीडिया की भी चर्चाएं होती हैं, तो उसके विषय में हुआ और हम लोग का अच्छा एक कार्य चल रहा है, उसको और तेजी से चलाना है, तो इन चीजों पे एक मार्गदर्शन मिला है। इसके ऊपर और कुछ है।
मैं सरकार का मंत्री हूं और हमारी सरकार ने पिछले चार साल में रिकॉर्ड उपलब्धियां की हैं और ये बात ये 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 जान, जानकारी मैंने अपने राष्ट्रीय संगठन मंत्री आदरणीय बी एल संतोष जी को दी।
हालांकि उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने साफ कर दिया कि ये पूरी कवायद कहीं ना कहीं दो हज़ार बाईस चुनाव से जुड़ी है। केशव मौर्य ने प्रदेश अध्यक्ष के बदलाव की संभावनाओं को खारिज करते हुए दावा किया कि दो हज़ार बाईस में भी बीजेपी यूपी में तीन सौ से ज्यादा सीटें लाएगी।
जनता पार्टी के मेरे संगठन महामंत्री हैं और संगठनात्मक दृष्टि से बैठक पर चर्चा हुई है। बैठक जो चर्चा हुई है बहुत अच्छी चर्चा हुई है। दो हज़ार बाईस में हम लोग फिर एक ऐतिहासिक विजय प्राप्त करेंगे।
बताया जा रहा है कि
दो हज़ार बाईस तीन सौ पार।
तो आप तो इस तरीके से करें जैसे कि बिल्कुल जैसे आपने दो हज़ार सत्रह में बात कही थी वही बात आप कह रहे हैं।
अरे मैं पूर्व प्रदेश अध्यक्ष हूं, मैं अपने अध्यक्ष जी की अगुवाई में फिर तीन सौ पार जिताएंगे। क्या बात।
पार्टी के संगठन महामंत्री ने तीन दिनों में सभी की सुनी, शिकायतें सुनी तो तारीफें भी सुनी। अपनी रिपोर्ट लेकर बी एल संतोष लखनऊ से चले गए, लेकिन फिजाओं में परिवर्तन की बात समेत तमाम अटकलें भी छोड़ गए।
तमाम अटकलें इस ओर इशारा कर रही हैं कि अगले कुछ हफ्तों में उत्तर प्रदेश में कुछ बदलाव के आहट हैं। हालांकि जिस तरीके से जाने के पहले वी एल संतोष ने ट्वीट कर योगी आदित्यनाथ की सरकार को सराहा है, कई जानकार अब ये कहते हैं कि ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ पार्टी के कार्यकर्ताओं को एक बार फिर संतुष्ट करने की ये कोशिश है। लेकिन क्या दो हफ्ते बाद कुछ बदलाव के संकेत हैं? ये एक बड़ा सवाल अभी भी बना हुआ है। कुमार अभिषेक, लखनऊ, आज तक।
भारत से हजार करोड़ लेकर भागे आरोपी मेहुल चौकसी को भारत लाने की तमाम कोशिशें हो रही हैं और इन सब के बीच सवाल यह है कि आज क्या होगा, क्योंकि डोमिनिका हाई कोर्ट में शाम छह बजे आज फिर सुनवाई है। हाई कोर्ट के आदेश के बाद चौकसी को कल मैजिस्ट्रेट कोर्ट में पेश भी किया गया था, लेकिन आज के डेवलपमेंट्स पर अब सबकी नजर है।
भारत का भगोड़ा मेहुल चौकसी डोमिनिका से कहां भेजा जाएगा, इस सवाल के जवाब का इंतजार लंबा हो गया है। दो जून को डोमिनिका के हाई कोर्ट में मेहुल के हेबियस कॉर्पस की अपील पर सुनवाई हुई। उम्मीद थी कि डोमिनिका का हाई कोर्ट फैसला सुना देगा कि मेहुल का भविष्य क्या होगा, वो एंटीगुआ भेजा जाएगा या फिर भारत में प्रत्यर्पण पर कोर्ट की मंजूरी आएगी। लेकिन डोमिनिका के हाईकोर्ट ने आदेश दे दिया कि मेहुल चौकसी डोमिनिका में अवैध घुसने के आरोपों के मद्देनजर वहां की मजिस्ट्रेट कोर्ट में पेश हो। मजिस्ट्रेट कोर्ट में मेहुल को बताना होगा कि डोमिनिका वो कैसे और क्यों आया।
वहां पर कोर्ट में ये क्वेश्चन ही नहीं है। सिंपल मिस्टर मेहुल चौकसी की हैबियस कॉर्पस लगी हुई है। कोर्ट के सामने सिंपल ये क्वेश्चन है कि उनकी अरेस्ट लीगल है या इलीगल है।
तो हमारा कहना ये है कि क्योंकि उनको किडनैप किया गया था तो इसलिए उनको वो अपनी मर्जी से डोमिनिका नहीं गए हैं, तो वो वहां पर सेक्शन सिक्स के हिसाब से, Dominica passport and immigration act के हिसाब से वो प्रोहिबिटेड इमिग्रेंट नहीं हैं, तो इसलिए उन्होंने कोई गुनाह नहीं किया, इसलिए डोमिनिका पुलिस उनको अरेस्ट नहीं कर सकती थी। उनको डिपोर्ट करना है, एक्स्ट्राडाइट करना है, ये सारा अभी कोर्ट के सामने क्वेश्चन नहीं है।
दो जून को डोमिनिका की हाई कोर्ट में हुई सुनवाई में मेहुल चौकसी जूम लिंक के जरिए पेश हुआ था। डोमिनिका की हाई कोर्ट में मेहुल चौकसी की ओर से दलील दी गई कि डोमिनिका की पुलिस कस्टडी में वो खुद को सुरक्षित नहीं महसूस करता। उसने कहा कि वो एंटीगुआ लौटने के लिए अपना खर्च उठाने को तैयार है।
सुनवाई के दौरान डोमिनिका सरकार के वकीलों ने मजबूती से भारत का साथ दिया और मेहुल चौकसी को तगड़ा झटका देते हुए उन्होंने साफ शब्दों में कोर्ट से गुजारिश की कि मेहुल चौकसी की याचिका को खारिज करते हुए उसे हिंदुस्तान वापस भेज देना चाहिए। वहीं मेहुल चौकसी के वकीलों ने इस बात को लेकर दावा किया कि दरअसल भारत का इस मामले से कोई लेना देना नहीं है और भारत की किसी भी बात को नहीं सुनना चाहिए।
मेहुल चौकसी पर डोमिनिका की अदालती कार्रवाई लंबी जरूर हो गई है, लेकिन मेहुल को भारत लाने की भारत की कोशिशें मजबूत होती दिख रही हैं। दो जून को डोमिनिका के हाईकोर्ट में वहां की सरकार की ओर से कहा गया कि मेहुल चौकसी ने हेबियस कॉर्पस की जो याचिका डाली है उसका कोई आधार नहीं है। मेहुल चौकसी को भारत भेजा जाना चाहिए।
डोमिनिका की सरकार ने जो दलील दी और ये कहा कि मेहुल चौकसी के भारत भेजने के वो पक्ष में है, ये भारत और डोमिनिका की सरकारों के बीच जो डिप्लोमेसी है उसको दर्शाता है। और सवाल यहाँ ये भी उठता है कि क्या वैक्सीन मैत्री रंग लाई।
डोमिनिका से पहले एंटीगुआ की सरकार भी मेहुल चौकसी को भारत भेजने की रजामंदी दे चुकी है।
अगर समझो डोमिनिका कोर्ट में मेहुल चौकसी ये साबित नहीं कर पाता है कि उसकी लीगल एंट्री है, तो जाहिर बात है कि उसकी इलीगल एंट्री का डोमिनिका में, अगर इलीगल डोमिनिका में उसकी एंट्री है तो डोमिनिका कंट्री के पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो यह है, जिस कंट्री का ये नागरिक है चौकसी, वहां उसको भेजा जाए। अगर चौकसी ये नहीं साबित कर पाता है कि इस देश का वो नागरिक है तो उसको डिपोर्ट किया जाएगा जहां से ओरिजिनल वो सिटीजन है।
मेहुल चौकसी की सबसे बड़ी दलील यही है कि वो भारत का नागरिक नहीं है, उसके पास एंटीगुआ की नागरिकता है, लिहाजा वो भारत भेजा ही नहीं जा सकता। मेहुल की दलीलें डोमिनिका की कोर्ट के सामने कितनी कारगर होंगी ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि भारत, एंटीगुआ और डोमिनिका की सरकारों ने उसका भविष्य एक तरह से साफ कर दिया है। गीता मोहन के साथ मुनीष पांडे, दिल्ली, आज तक।
मेहुल चौकसी को भारत लाने के लिए देश की जांच एजेंसीज ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है। आइए हम आपको बताते हैं कि एजेंसीज की जो स्पेशल टीम डोमिनिका में मौजूद है, जिसमें सी बी आई के दो अधिकारी, प्रवर्तन निदेशालय के दो अधिकारी और सी आर पी एफ के लोग मौजूद हैं, उनकी अहम दलीलें क्या हैं और किस तरह से ये पूरी प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। चौकसी को वापस लाने के इस मिशन की अगुवाई शारदा राउत को दी गई, जो बैंकिंग फ्रॉड्स के मामले देखने वाले सी बी आई टीम के हेड हैं। मेहुल चौकसी को भारत लाने के लिए ये अधिकारी बॉम्बार्डियर ग्लोबल पाँच सौ जेट से गए। इसका खर्चा आपको दिखाते हैं। इस विमान का एक घंटे का किराया ही करीब आठ लाख छियालीस आठ लाख रुपए से ज्यादा है। एंटीगा जाने में सोलह से सत्रह घंटे लगते हैं। इस लिहाज से एक तरफ का किराया करीब डेढ़ करोड़ बैठता है। रूट अलग होने की वजह से आने का किराया पौने तीन करोड़, यानी सिर्फ विमान का किराया ही चार से साढ़े चार करोड़ के बीच है। इसमें जी एस टी शामिल नहीं है, अतिरिक्त खर्च भी शामिल होगा। मसलन विमान जिस भी देश से गुजरता है उस देश को पांच लाख ग्यारह हजार रुपए फ्लाइंग चार्ज देना पड़ता है। इसी तरह ईंधन भराने के लिए विमान को मैड्रिड में उतारने पर एयरपोर्ट हैंडलिंग चार्ज के रूप में करीब एक लाख रुपए का खर्च और आएगा।
एक तरफ मेहुल चौकसी, उसका पैसा, पावर और तिकड़म, जिसके दम पर वो तीन साल से बचता रहा, और दूसरी तरफ भारतीय एजेंसियां। चौकसी की इस घेराबंदी के साथ ही भारतीय एजेंसियां सुपर एक्टिव हो गईं। जैसे ही चौकसी के डोमिनिका में पकड़े जाने की बात पता चली, जैसे ही उसका मामला डोमिनिका कोर्ट में पहुंचा, तत्काल एक विशेष विमान कतर से डोमिनिका भेजा गया, जिसमें चौकसी से जुड़े दस्तावेज थे और जिन दस्तावेजों के जरिए डोमिनिका की कोर्ट में यह साबित किया जाना था कि मेहुल चौकसी भारत से भागा हुआ है, वो अभी भी भारत का नागरिक है और उसके गुनाहों का भारत में हिसाब किताब किया जाना बाकी है, इसीलिए उसे भारत को सौंप देना चाहिए। इस बीच भारतीय एजेंसियों की एक स्पेशल टीम भी मिशन मेहुल चौकसी के लिए डोमिनिका पहुंच गई, जिससे चौकसी को भारत लाने की किसी भी रुकावट को दूर किया जाए। डोमिनिका गई आठ सदस्यीय स्पेशल टीम में सी बी आई के दो अधिकारी, प्रवर्तन निदेशालय के दो अधिकारी और सी आर पी एफ के लोग थे। चौकसी को वापस लाने के इस मिशन की अगुवाई शारदा राउत को दी गई, जो बैंकिंग फ्रॉड्स के मामले देखने वाली सी बी आई टीम की हेड हैं और जो साढ़े तेरह हजार करोड़ के पी एन बी घोटाले की जांच अधिकारी भी हैं। वो इस घोटाले की एक एक परत जानती हैं, जिसमें चौकसी के हर गुनाह का उन्हें पता है।
स्पेशल टीम ने डोमिनिका के सरकारी अधिकारियों से कई मीटिंग्स की और ये सुनिश्चित किया कि चौकसी के मामले में भारत का केस डोमिनिका की कोर्ट में मजबूती से रखा जाए और चौकसी को भारत भेजने के दावे को मजबूत करने के लिए उसकी आपराधिक गतिविधियों का एक एक ब्यौरा दस्तावेजी सबूत के तौर पर रखा जाए। इसके अलावा नागरिकता से जुड़े दस्तावेज भी दिए गए, जिसके आधार पर यह साबित होता है कि चौकसी अभी भी भारत का नागरिक है। उसने नागरिकता सरेंडर करने की प्रक्रिया का पालन नहीं किया। तीसरी बड़ी बात यह कि मेहुल चौकसी के खिलाफ इंटरपोल का रेड कॉर्नर नोटिस है। दो हज़ार अठारह से वो भगोड़ा है, भारत में वांटेड अपराधी है, इसीलिए उसे भारत को भेजा जाना चाहिए, फिर चाहे वो कहीं का भी नागरिक क्यों न हो। इन्हीं आधार पर मेहुल चौकसी की डोमिनिका से कानूनी घेराबंदी की गई कि वो कानूनी दांव पेचों का सहारा लेकर भारत से न बच पाए और उसका केस डोमिनिका में कानूनी पचड़े में न फंसे। गीता मोहन और मुनीष पांडे के साथ आज तक ब्यूरो।
मेहुल चौकसी के बचाव में अब उसकी पत्नी प्रीति चौकसी भी खुलकर सामने आ गई है। आज तक से बातचीत में प्रीति ने दावा किया कि उसके पति के खिलाफ अगवा करने की साजिश रची गई है।
The question, the point is कि मेरे हस्बैंड ने कोर्ट में भी बोला है, इंडियन कोर्ट में, because his health does not permit him to travel so far, he will meet all the agency people, they may come here and question him, और उनको नहीं तो वीडियो से करना है तो कर सकते हैं। ये दो हज़ार उन्नीस की बात है। The agencies refused. वो गए नहीं है, he was kidnapped.
अच्छा, उनको घर से किडनैप करके ले जाया गया है।
घर से किडनैप नहीं किया है, घर से वो निकले डिनर पे जाने के लिए, और वो जो एक बाबरा करके लड़की है वो डिनर में ज्वाइन करने वाली थी, एंड वहां से उन उसने बोला एक मिनट आप, वो पिकअप करने के लिए गए, फाइव टेन को यहाँ घर से निकले हैं, एंड वहां पे उनको बोला एक मिनट आप आइए, मेरे को आपको कुछ दिखाना है। वो कुछ हाउस रेनोवेशन करती थी, एंड he went in, दोनों बाजू के दरवाजे खुले थे, एंड वहां से उनको किडनैप किया।
कौन थी ये लड़की?
कोई बाबरा नेम्ड लड़की है, नहीं, I did not, I have not met her. वो एंटीगा में अगस्त में आई थी एक एक वीक के लिए। हमारे बाजू में वो और उसके बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड ने घर लिया था, मतलब रेंट किया था अपार्टमेंट एक वीक के लिए, सेकेंड ऑफ अगस्त से सात अगस्त तक। उसके बाद वो अप्रैल में आई थी एक वीक के लिए, एंड then अभी आई है।
This is to get to India is he has to fly, which his lungs cannot take and his heart cannot take. He has a running clot. Medical reports have been given. He has offered to talk to the agencies in person, face to face in Antigua. But it has been declined in court. I know as per law, he is an Antiguan citizen and the Antiguan government should be fighting to have him back home. I feel that we as a family are deeply, deeply anguished at the comments made by the Antiguan Prime Minister, and we pray that the whole Antiguan cabinet understands how much hurt and pain they are causing and how much fear. If you are an Antiguan citizen, you do not have rights. मैं एक सिंपल चीज बोलती हूँ, जो आदमी is willing to submit himself to interviews with the agencies, isn't that the first step? In the COVID world, आपको मालूम है कि अभी जूम बूम सब कुछ है, ठीक है, आपको वो भी मालूम है कि what has happened, my husband fears for his life also, और आपको उनका देखिए उनकी हालत क्या बना दी है, और आपको लगता है कि इंडिया में आके उनको कुछ he should not fear for his life.
अरे कोविड तो अभी चल रहा है मैडम।
I believe कि uh, उससे पहले firstly we should be investigating the kidnapping and किसने किडनैपिंग करवाया।
हम्म, क्या इशारा कर रही हैं आप?
आप मेरे को बताइए किसने करवाया और बोट कहाँ है, जी पी एस क्यों ऑफ है, क्रू मेंबर्स कहाँ है, सबका दूध का दूध पानी का पानी।
मेहुल चौकसी एंटीगा से डोमिनिका पहुंचा तो घुसपैठ के मामले में पकड़ लिया गया। मेहुल के साथ एक महिला भी थी, वो कौन थी, क्यों साथ गई थी, आज तक के पास इस महिला की एक्सक्लूसिव तस्वीरें मौजूद हैं। आखिर क्या इस महिला का पूरा रोल था, ये रिपोर्ट देखिए।
मेहुल चौकसी के साथ क्या हुआ? एक महिला के झांसे में मेहुल लग्जरी बोट पर मौज मस्ती की ट्रिप करने गया और फिर अगवा होकर डोमिनिका पहुंचा, या फिर क्यूबा भागने के चक्कर में उसकी किस्मत ने धोखा दे दिया। मेहुल चौकसी का एंटीगुआ से फरार होना और फिर दो दिनों बाद डोमिनिका में हुई उसकी गिरफ्तारी को लेकर कई अनसुलझे सवाल और दावे हैं। आज तक को मिली जानकारी के मुताबिक जब मेहुल डोमिनिका पहुंचा तब वो वाकई एक महिला के साथ था। ये हनी ट्रैप का मामला हो सकता है।
सूत्रों की माने तो पहले इस महिला ने मेहुल चौकसी के साथ में मुलाकात शुरू की, जो जल्द ही दोस्ती में बदल गई। तेईस मई की शाम को छह बजे उसने मेहुल चौकसी को अपने मरीना स्थित घर में इनवाइट किया और जैसे ही मेहुल चौकसी वहां पर पहुंचा, वहां पर पहले से ही मौजूद लोगों ने पहले उसकी पिटाई की, उसका अपहरण किया और समंदर के रास्ते उसे डोमिनिका पहुंचा दिया, जहां पर उसकी गिरफ्तारी हो गई।
भारत में मेहुल के वकील भी उसके डोमिनिका पहुंचने में महिला का रोल होने का दावा कर रहे हैं।
एक महिला थी जो उनके पड़ोस में आके रहती थी और फिर उन्होंने शिफ्ट कर लिया था, तो उनकी फैमिली में भी आना जाना था। कोई ये गर्लफ्रेंड तो वर्ड यूज कर दिया जाता है थोड़ी सी स्टोरी को स्पाइसी बनाने के लिए, जबकि बिल्कुल ऐसा नहीं है।
हम्म।
उनके घर आना जाना था, उनकी फैमिली में आना जाना था, तो इवनिंग में वॉक पे मिल जाते थे दोनों आपस में। तो जो है इन्होंने वो लेडी पहले शिफ्ट हुई थी और जो जो पूरा पता चल रहा है कि वो भी इस ऑपरेशन का हिस्सा थी।
जी। हम्म।
तो को ये इनको ट्रैप करने के लिए वो लेडी को सीड किया गया था, प्लांट किया गया था।
इस मिस्ट्री वुमेन का चक्कर क्या है, इस पर आधिकारिक तौर पर कोई बात नहीं कही गई है, लेकिन गर्लफ्रेंड के साथ मेहुल के डोमिनिका पहुंचने का खुलासा सबसे पहले एंटीगुआ के पी एम गैस्टन ब्राउन ने किया था।
Uh, the information that we're getting now is that he may have taken his girlfriend to Dominica, uh, probably to dinner to have a good time and so on, and got caught. Now, that would have been a monumental error.
Mehul के डोमिनिका पहुंचने की कहानी सस्पेंस भरी है। इस बीच आज तक को डोमिनिका के अस्पताल से उसकी नई तस्वीरें हासिल हुई है। तस्वीरों में मेहुल के शरीर पर चोट के निशान दिख रहे हैं, जिसे मेहुल के वकील ने टॉर्चर का सबूत बताया है।
और ये जेन्युइन इंजरीज हैं। और जब उनको उठाया गया फोर्सिबली या एंटीगा से और यॉच पे रखा गया और फिर पुलिस स्टेशन ले जाया गया, तो ये उस बीच के दौरान की ये सारी की सारी इंजरीज हैं।
हाँ।
इसी वजह से कोर्ट ऑर्डर के हिसाब द्वारा उनको कोविड टेस्ट कराया गया, जो कि रिपोर्ट नेगेटिव आई। तो इन्हीं इंजरीज की वजह से अभी उनको हॉस्पिटलाइज किया गया है।
मेहुल चौकसी के एंटीगुआ से फरार होने में ये दावा भी हुआ है कि वो जाली दस्तावेजों के जरिए अपनी गर्लफ्रेंड के साथ भागा। हालांकि जिस ट्रेवल फर्म की सेवाएं लेने की बात सामने आई है, उसने आज तक से बातचीत में कहा कि मेहुल चौकसी और उसकी कथित गर्लफ्रेंड उसके कस्टमर नहीं थे।
Well, honestly, I do not know. Apart from the photos that are circulating, I do not know what Mehul Choksi look, Choksi looked like. But based on the photos that are circulating, I did not see anybody of that um, look on this particular boat, or, or not, not the boat or anybody that we did clearances for.
Mehul Choksi के डोमिनिका पहुंचने की मिस्ट्री किसी बॉलीवुड थ्रिलर से कम नहीं लगती। इस बीच उसे लेकर एंटीगुआ की सरकार और विपक्ष आमने सामने है। दोनों ओर से मेहुल के साथ मिली भगत का आरोप एक दूसरे पर लगाया गया है। मेहुल को लेकर दो अलग अलग महाद्वीपों में हंगामा बरपा है। वो अब डोमिनिका से वापस एंटीगुआ जाएगा या भारत लाया जा सकेगा, ये लाख टके का सवाल बना हुआ है। दिल्ली से गीता मोहन और पूनम शर्मा के साथ मुनीश पांडे, दिल्ली, आज तक।